Hello and welcome to Vampire Auto World. आज आपके लिए 2022 का मारुति सुजुकी वैगनार फेसलिफ्ट लेकर के हाजिर हैं। ये VXi वाला वेरिएंट है जो कि पहले 1.2 लीटर के अंदर ऑफर किया जाता था और अब इसको 1 लीटर जो आपका मारुति सुजुकी सिलेरियो के साथ इंजन आता है उसके साथ रखा गया है। इसके टॉप ट्रिम ZXi और ZXi plus की अगर बात करें तो उसके अंदर वही इंजन अब कंटिन्यू कर दिया गया है जो पहले बलेनो और उसके अलावा स्विफ्ट के अंदर ऑफर किया जाता था। ये इंजन लगभग 66 bhp की पावर और 89 Nm का टॉर्क प्रोड्यूस करता है। के सीरीज वाला वही इंजन है जो आपको पहले ही बता चुका हूं मैं सिलेरियो के अंदर। इसके अंदर 16% तक फ्यूल इकोनॉमी को भी अपग्रेड किया गया है, यानी कि पहले से अब ये ज़्यादा फ्यूल इकोनॉमी हो चुकी है। पेट्रोल की बात करें तो अप्रॉक्सीमेटली 25 किलोमीटर पर लीटर की, और अगर CNG की बात करें तो वहाँ पर आपको अप्रॉक्सीमेट 34 किलोमीटर पर केजी की इकोनॉमी देखने को मिलती है। इसके अंदर अगर एक्सटीरियर से बात करें तो कोई ज़्यादा कॉस्मेटिक चेंजेस आपको देखने को नहीं मिलते हैं, सेम वही है एक इंजन को छोड़ करके। लेकिन अगर टॉप ट्रिम की तरफ आप जाते हैं यानी कि ZXi plus, तो वहाँ पर ड्यूल टोन के ऑप्शन भी अब मिलने लगे हैं, जिसमें रेड के साथ ब्लैक और ग्रे के साथ ब्लैक का ऑप्शन मिलता है। टोटल छः शेड के अंदर ये ऑफर की जाती है। ये आपका पेरल वाइट वाला ऑप्शन है। इसमें एक्सटीरियर से बात करें तो यहाँ पर फ्रंट में मारुति सुजुकी का लोगो और क्रोम ग्रिल रखी गई है। इसके अलावा हेलोजन बेस्ड हेडलैम्प जो पहले आते थे वही है। नीचे की तरफ टर्न इंडिकेटर, नो DRLs और कोई भी फॉग लैंप नहीं मिलता है। टोइंग हुक का ऑप्शन यहाँ से है और ब्लैक रेडिएटर ग्रिल के अलावा जो स्किड प्लेट है वो भी आपकी प्लास्टिक ब्लैक के अंदर ही रखी गई है। तो ये था इसका कुछ एक्सटीरियर लुक। साइड लुक से बात करते हैं तो बॉडी कलर्ड ORVM के साथ body colour door handles, fender के ऊपर टर्न इंडिकेटर ORVM के ऊपर ऑफर नहीं किए जाते हैं। टॉप ट्रिम के अंदर आपको अभी 14 इंच के टायर्स के साथ अलॉय का ऑप्शन भी मिलना शुरू हो गया है, जो पहले आप एक्सटर्नल एसेसरीज के रूप में लेते थे। इसकी बात करें तो इसके अंदर आपको MRF के ZVTV equal tyre मिलते हैं, जिसकी प्रोफाइल की बात करें तो प्रोफाइल कुछ इसकी 13 इंच की है और ये रही 165 से 70 R fourteen, चौदह इंच के टायर इसके अंदर भी, यानी कि VXi variant से ही आपको 14 इंच के टायर स्टील व्हील के साथ और ऊपर ऐसा मारुति सुजुकी का जो है कवर देखने को मिलता है टायर के ऊपर। चलते हैं इंटीरियर में। एक्सटीरियर में और ऐसा कोई चेंजेस है नहीं, तो इंटीरियर से बात करते हैं इसके अंदर एक एक जो चेंजेस आए हैं। तो इंटीरियर में आ चुके हैं मारुति सुजुकी के। सबसे पहले की से ही स्टार्ट कर लेते हैं।
तो की की बात करते हैं कि कुछ ऐसी आपको देखने को मिलती है। पहले आपको एक की के साथ जो रिमोट वाला सिस्टम और दूसरी के साथ सिंपल सा मिलता था, अब दोनों के साथ ही रिमोट वाला सिस्टम मिलता है, यानी कि दोनों ही रिमोट और मैनुअल की के साथ ये आती हैं। लॉक अनलॉक के सिंपल दो फंक्शन रखे गए हैं और कोई एक्स्ट्रा फंक्शन है नहीं। स्टीयरिंग व्हील में थोड़ी सी प्रीमियमनेस देखने को मिलती है। अंदर बैठते ही जो आपको सबसे बड़ा चेंज फील होगा वो होगा एयरबैग। एक एयरबैग यहाँ पे और दूसरा एयरबैग यहाँ पे। ये आपका मैनुअल वाला वेरिएंट है जो कि सिक्स स्पीड के साथ आता है, जिसमें फाइव प्लस वन का ऑप्शन रखा गया है। लेकिन अगर आप इसका ऑटोमेटिक खरीदते हैं तो वहाँ से आपको स्टैंडर्ड हिल होल्ड असिस्ट का ऑप्शन मिल जाता है, यानी कि वो भी सेफ्टी फीचर अब स्टैंडर्ड कर दिया गया है। की को इंसर्ट करते हुए देखते हैं कुछ और चेंजेस भी गाड़ी के अंदर किए गए हैं क्या। तो ये आपका इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है जो पहले जैसा ही है, कोई ज़्यादा चेंजेस अब देखने को नहीं मिलते हैं। लेकिन इसके अलावा सीट बेल्ट रिमाइंडिंग और विंडोज़ के लिए इधर इंजन से रिलेवेंट और ये सारी इन्फॉर्मेशन ही देखने को मिलती है। अब यहाँ पर स्मार्ट प्ले स्टूडियो देखने को मिलता है जो कि मारुति सुजुकी का जो आता है वही है, जिसमें अलग अलग इन्फॉर्मेशन है। यहाँ पर पेयरिंग वगैरह के लिए मेन्यू, डिस्प्ले, मोड चेंज करना हो, यहाँ से वॉल्यूम अप डाउन करनी हो, थोड़ा सा दिक्कत है। एक जो मुझे इसमें कमी लगी है वो कमी है इसकी वॉल्यूम नॉब की। देखिए वॉल्यूम जितना अगर मैं प्रेस करूँ उस हिसाब से रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है, थोड़ा लेट रिस्पॉन्स ये कर रही है। ठीक है, जैसे मान लो मुझे इंस्टेंट अगर वॉल्यूम ज़ीरो करनी है तो ये इंस्टेंट ज़ीरो नहीं कर रही है। जैसे यहाँ से मैं पूरा इसको टर्न कर रहा हूँ तो भी ये सात तक ही पहुँच पाई है, यानी कि पूरा बंद करने के लिए बहुत लंबा धीरे धीरे इसको घुमाओगे तब कहीं जा कर के ऐसे बहुत टाइम तक घुमाते रहोगे तब वॉल्यूम इसकी आप। ये इसकी सबसे बड़ा ड्रॉबैक मुझे लगा है जो पहले नहीं था, अभी मुझे ड्रॉबैक के रूप में लगा है। अगर आपको कुछ और लग रहा है तो आप बता सकते हैं। यहाँ से आप एफ एम ट्यून वगैरह कर सकते हैं। यहाँ पर आपका मिलता है डे नाइट एडजस्टेबल IRVM, ठीक है, जो सिंपली मैनुअल है। ऊपर की तरफ वही सिस्टम पहले वाला ही है, कोई ज़्यादा चेंजेस इसके अंदर आपको देखने को नहीं मिलते। टिकट होल्डर, ठीक है, इस साइड आपके वैनिटी मिरर, कोई एडजस्टेबल नहीं मिलता है, सिंपल सा अगर बात करें तो कुछ इतना सा एरिया कवर करता है। बाकी ये इतनी बड़ी गाड़ी है कि और चीज़ें तो कवर करती ही नहीं है। अब बात करते हैं ये जो फेसलिफ्ट आया है इसके बारे में। तो सबसे पहले मारुति सुजुकी वैगनार का ये जो वेरिएंट है ये 2019 में भारतीय बाज़ार के अंदर आया था। उस टाइम जब ये भारतीय बाज़ार में आया था तो इसने नेक्स्ट जनरेशन के रूप में ये शामिल हुआ था। लेकिन जब अब इसका फेसलिफ्ट आया लगभग तीन साल के बाद 2022 में इसका फेसलिफ्ट आया, और फेसलिफ्ट में भी मात्र कुछ कॉस्मेटिक चेंजेस और एक दो सेफ्टी फीचर को छोड़ करके कोई ज़्यादा ऐसे चेंजेस आपको देखने को नहीं मिलते हैं।
सिर्फ एक फ्रंट में ही लाइट मिलती है, उसके अलावा बैक में कोई लाइट यहाँ पर नहीं रखी गई है छत के अंदर, सिर्फ फ्रंट की एक है। एक जो बड़ा चेंज आपको देखने को मिलता है वो सीट में है, जो पहले बेज और ब्लैक के कॉम्बिनेशन में आती थी, अब बेज के बजाय ये कुछ कलर चेंज कर दिया गया है, ऐसा कुछ कलर मिल रहा है, ठीक है। तो इस कलर में ये ऑप्शन में मिलती है क्रोम टिप के साथ। तो कुछ छोटे छोटे माइनर से जो चेंजेस हैं वही गाड़ी के अंदर किए गए हैं, वही आपको देखने को मिलती है। जो अब इसका जो वन लीटर इंजन आया है वो थोड़ा सा अच्छा है अभी, जैसे फ्यूल इकोनॉमी के मामले में ये पहले से बेहतर हुई है, ठीक है। और कुछ गियर में पर्टिकुलर यूनिट में ही दिक्कत है या फिर मुझे ही प्रॉब्लम फेस हो रही है, उतनी स्मूथ गियर शिफ्टिंग लग नहीं रही है, जैसे थोड़ा सा जर्क मुझे ऐसे लग रहा है। मैंने पूरा क्लच दोबारा से लेता हूँ, हाँ थोड़ा सा जर्क गाड़ी खड़ी में फील हो ही रहा है। वही डायलर सिस्टम देखो जो सिलेरियो के अंदर अभी ऑफर किए जा रहे हैं वही डायलर सिस्टम आपको मिलते हैं। फ्लो तो हमेशा से ही इसका टॉप रहा है, ठीक है। यहाँ से टेम्परेचर कंट्रोल करना, यहाँ से डायरेक्शन कंट्रोल करना, तो वही कुछ है। सिक्सटी फोर्टी में इसकी रियर सीट दी जाती है, ये वाली सीट सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट है यहाँ से। तो गाइज आज हमने बात की है मारुति सुजुकी वैगनार के जो 2022 का फेसलिफ्ट आया है उसके VXI variant के बारे में। अगर आपको VXI का कंप्लीट वॉक अराउंड देखना है तो वीडियो पहले से ही अपलोडेड है चैनल के ऊपर, वो जाकर के देख सकते हैं। जो कुछ माइनर चेंजेस आए हैं VXI variant के अंदर वो मैंने आपको बता दिया, ताकि आपको वो वीडियो देखने के बाद ये देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि नई VXI में किस प्रकार के चेंजेस आए हैं। बाकी मैंने हर एक वो चेंज के बारे में बता दिया है। हाँ, सेफ्टी में कुछ सुधार पहले से ज़्यादा अगर आप कहो तो कह सकते हो, क्योंकि एक एयरबैग बढ़ा दिया गया है, ऑप्शनल कर दिया गया है, जो पहले ऑप्शनल मिलता था अब स्टैंडर्ड कर दिया है। जैसे amt के साथ अब आपको हिल होल्ड असिस्ट मिल जाता है, ठीक है। तो ये दो तीन सेफ्टी फीचर अपग्रेड किए गए हैं। उसके अलावा जो इसका स्टूडियो टू डी ऑडियो सिस्टम है उसके अंदर थोड़ा सा चेंज किया गया है, जो थोड़ा सा लेगी हो गया मेरे हिसाब से पहले से, अब ये थोड़ा सा लेगी हो गया, क्योंकि VXI जब 1.2 लीटर देखते थे तो उसके हिसाब से मुझे थोड़ा सा लैग करता हुआ लगा, ठीक है। उसके अलावा अगर आप टॉप ट्रिम जाते हैं तो आपको ड्यूल टोन का ऑप्शन मिल जाता है, इसमें 14 इंच के अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं, ठीक है, ड्यूल टोन अलॉयज का ऑप्शन मिल जाता है, और तो कुछ ऐसा बिगेस्ट चेंज है नहीं, ठीक है। पावर फिगर के हिसाब से ये इसका LXi और VXI दोनों वेरिएंट में CNG का ऑप्शन मिल जाता है। तो ये कुछ था आपके लिए मारुति सुजुकी वैगनार के बारे में इंफॉर्मेशन। यदि इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को प्लीज़ शेयर कीजिएगा, ताकि जो भाई वैगनार खरीदने के बारे में सोच रहे हैं उनको भी समझ में आए। जल्द ही मैं कोशिश करूंगा आपके लिए वैगनार, सेंट्रो, टियागो जैसी ये एक ही सेगमेंट की गाड़ी है तो इनके बीच में कंपैरिजन कर पाऊँ।
तो ये हमारी कोशिश रहेगी। उसके अलावा हमारी टीम के साथ एक नए मेंबर का भी एडिशन हुआ है, तो उनका भी थोड़ा सा मनोबल बढ़ाइए, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा विजिट कर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आप भी हमारी इस जर्नी में साथ देंगे। मिलते हैं एक और बेहतरीन वीडियो के साथ, तब तक के लिए हैव नाइस डे।